Aam Aadmi Party के मुखिया Arvind Kejriwal की आफत कम नहीं हो रही है। दिल्ली शराब घोटाले मामले में जेल जाने के बाद Arvind Kejriwal को सीएम पद से इस्तीफा देना पड़ा, लेकिन अब ऐसा लग रहा है जैसे Arvind Kejriwal फिर सलाखों के पीछे न चले जाएं, क्योंकि जेल से बाहर आने के बाद भी उन्हें कोर्ट से झटका लग रहा है। दर्शकों, Arvind Kejriwal जिनके ऊपर घोटाले के तमाम आरोप लग रहे हैं, वो लगातार अलग-अलग कोर्टों के जाल में फंसते जा रहे हैं। Arvind Kejriwal लगातार कोर्ट के जाल में फंसे हुए हैं। Arvind Kejriwal के लिए उनके द्वारा किए गए घोटाले उनकी गले की हड्डी बनता जा रहा है। Arvind Kejriwal लगातार कोर्ट को यह समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि वो ईमानदार हैं, लेकिन कोर्ट और यहां तक कि Supreme Court ने ये कहा है कि आपकी गिरफ्तारी गलत नहीं है। Arvind Kejriwal चाहते हैं कि कोर्ट उन्हें राहत दे, लेकिन कोर्ट ने साफ तौर पर मना कर दिया है। क्या है खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल Aam Aadmi Party के राष्ट्रीय संयोजक Arvind Kejriwal की मुश्किलें एक बार फिर बढ़ गई है। एक तरफ जहां दिल्ली में Aam Aadmi Party राजनीतिक संकट से गुजर रही है, Arvind Kejriwal को इस्तीफा देना पड़ा है और अब Atishi दिल्ली के सीएम बनने जा रही है। आपने जानकारी दी है कि Atishi और उनके मंत्रिमंडल के सहयोगी 21 सितंबर को पद की शपथ लेंगे। तो वहीं दूसरी तरफ कोर्ट से Arvind Kejriwal के लिए लगातार बुरी खबर आ रही है। कोर्ट ने Arvind Kejriwal की दो याचिकाएं खारिज कर दी है। अपनी याचिकाओं के माध्यम से Arvind Kejriwal ने कथित आबकारी नीति घोटाले से जुड़े धन शोधन मामले में ED की ओर से दायर शिकायत पर मजिस्ट्रेट अदालत द्वारा उन्हें जारी समन को चुनौती दी थी। ED की ओर से दायर शिकायत पर मजिस्ट्रेट अदालत द्वारा उन्हें जारी समन को Arvind Kejriwal द्वारा चुनौती दी गई थी, लेकिन विशेष न्यायाधीश राकेश स्थाल ने Arvind Kejriwal की ओर से दायर रिवीजन पिटीशन को ये कहते हुए खारिज कर दिया कि उनके खिलाफ कार्रवाई के लिए पर्याप्त आधार है। Arvind Kejriwal ने मजिस्ट्रेट अदालत के फैसले के खिलाफ सत्र न्यायालय का रुख किया था। मजिस्ट्रेट अदालत ने ED की शिकायत का संज्ञान लेते हुए Arvind Kejriwal को अपने समक्ष पेश होने का निर्देश दिया था। आप नेता ने उन्हें जारी समन की अनदेखी को लेकर ED की ओर से दायर दो शिकायतों के बाद मजिस्ट्रेट अदालत द्वारा जारी समन को सत्र न्यायालय में चुनौती दी थी। ED ने मजिस्ट्रेट अदालत के समक्ष शिकायत दायर कर अनुरोध किया था कि कथित आबकारी नीति घोटाले से जुड़े धन शोधन मामले में Arvind Kejriwal को जारी कई समन की अनदेखी को लेकर उनके खिलाफ मुकदमा चलाया जाए। बता दें कि Arvind Kejriwal की ओर से दायर अर्जी कोर्ट में अभी तक लंबित थी। कुल मिलाकर देखें तो Arvind Kejriwal के लिए कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है। हर तरफ से उनके लिए बुरी खबर आ रही है। सीएम पद से इस्तीफा देने के बाद उन्हें Sheeshmahal भी खाली करना पड़ रहा है, जिसको लेकर भी Aam Aadmi Party तिलमिलाई हुई है। Sheeshmahal खाली करने को लेकर Sanjay Singh BJP पर निशाना साध रहे थे। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।